नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल के पूछे गए प्रश्न से। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य से संबंधित सुझाव प्रतिवर्ष कौन देता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना हुई थी 1965 ईस्वी में और तब इसका नाम था कृषि मूल्य आयोग। 1985 में इसका नाम कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया। यह कृषि एवं कृषक कल्याण मंत्रालय से जुड़ा हुआ है और कृषि लागत एवं मूल्य आयोग प्रतिवर्ष 23 फसलों से संबंधित एमएसपी का सुझाव देता है। यह रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना निम्न में से किससे संबंधित है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए संगठित क्षेत्र, ऑप्शन बी असंगठित क्षेत्र, ऑप्शन सी संगठित एवं असंगठित क्षेत्र और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। अब हम बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर। आज इस वीडियो के अंतर्गत हम जिस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं उसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से, जिसका शीर्षक है improving the lot of migrant workers. यह आर्टिकल जीएस पेपर टू में शामिल विषय मानव संसाधनों से संबंधित प्रबंधन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस आर्टिकल का आधार है प्रवासी मजदूर। हमें यह पता है कि कोविड 19 महामारी ने भारत की कई आर्थिक और सामाजिक समस्याओं को सामने ला दिया। कई क्षेत्रों की आर्थिक स्थिति पर बुरा प्रभाव पड़ा, जिसमें निर्माण, विनिर्माण और हॉस्पिटैलिटी क्षेत्र प्रमुख हैं। ये तीनों क्षेत्र प्रवासी और संविदा श्रमिकों को बड़े पैमाने पर रोजगार देता है, परंतु इन क्षेत्रों से संबंधित अगर श्रमिकों की स्थिति पर हम गौर करें तो हम यह पाते हैं कि इन श्रमिकों की मजदूरी निर्वाह आधारित है। इन मजदूरों के समक्ष आय के वैकल्पिक साधनों का अभाव है, साथ ही इनके समक्ष सामाजिक एवं वित्तीय सुरक्षा का भी अभाव है। कोविड 19 महामारी के प्रसार को रोकने के लिए देश भर में लॉकडाउन लगाया गया, तो इस लॉकडाउन के कारण आर्थिक क्रियाकलाप पूरे तरीके से प्रभावित हुआ और इसका सर्वाधिक असर पड़ा प्रवासी श्रमिकों पर, और यह हमें दिखा रिवर्स माइग्रेशन के रूप में। और इस रिवर्स माइग्रेशन की स्थिति में दुर्घटना सहित अन्य शारीरिक और मानसिक पीड़ा के रूप में जिसे प्रवासी श्रमिकों ने झेला। इस अविश्वसनीय संकट ने भारत के श्रमिक प्रबंधन सहित श्रमिक नीतियों में मौजूद कमियों को भी उजागर किया। हालांकि सरकार चाहे तो इन कमियों और चुनौतियों से सीख ले सकती है और भविष्य में अगर इस प्रकार की स्थिति आती है तो इससे निपटने के लिए एक मजबूत प्रणाली का निर्माण कर सकती है ताकि सामाजिक और आर्थिक नीतियों को मजबूत किया जा सके।
अब जरा हम इससे भिन्न एक स्थिति की बात करते हैं कि वैसे राज्य जो प्राकृतिक आपदाओं का सामना करते हैं, या यूं कहें कि वैसे राज्य जहां पर कि प्राकृतिक आपदाओं की संभावना बनी रहती है, तो उन राज्यों में उन राज्यों की तुलना में जहां पर कि इस तरह की आपदाओं की संभावना नहीं बनी रहती है, आपदा प्रबंधन की स्थिति काफी बेहतर होती है। इसका क्या कारण है? कारण यह है कि प्राकृतिक आपदाओं का लगातार सामना करने वाले इन राज्यों में स्थानीय डेटा की उपलब्धता रहती है, साथ ही साथ प्रभावित लोगों तक पहुंच की व्यवस्था भी रहती है, जैसे लॉजिस्टिक की व्यवस्था और सप्लाई चेन की व्यवस्था। अब सवाल यहां पर यह है कि आखिर हमने यहां पर प्राकृतिक आपदाओं की चर्चा क्यों की? हमने चर्चा इसलिए की कि वैसे राज्य जिन्हें यह हमेशा लगता है कि वहां पर प्राकृतिक आपदाओं के आने की संभावना है, तो वहां पर आपदा प्रबंधन से संबंधित बेहतर उपाय भी मौजूद हैं। और लॉकडाउन की अवधि में प्रवासी श्रमिक की समस्या का सामना देश ने किया है, तो नीति निर्माताओं के मध्य अब इस बात पर आम सहमति है कि भारत में प्रवासी मजदूरों के प्रबंधन की मजबूत आवश्यकता है और बड़े स्तर पर मुख्य उत्पादन क्षेत्रों में रोजगार और उत्पादकता को प्रोत्साहित करने के लिए एक बेहतर रोजगार रणनीति के निर्माण की भी आवश्यकता है। इसी दिशा में यह आवश्यक है कि प्रवासी श्रमिकों के वर्तमान समस्या के समाधान के लिए कुछ उपायों को भविष्य में अपनाया जाना चाहिए। अब हम आगे इन्हीं उपायों पर चर्चा करेंगे। ये उपाय यदि सरकार चाहे तो इसे अलग-अलग भी अपना सकती है, या सरकार चाहे तो इन सारे उपायों को एक साथ मिलाकर भी अपना सकती है। तो हम एक-एक कर इन उपायों पर चर्चा करते हैं। पहला उपाय कि राष्ट्रीय स्तर पर डिजिटल श्रमिक डेटाबेस को तैयार किया जाना चाहिए और इस डेटाबेस को आधार और जनधन खाता से जोड़ देना चाहिए। इस डेटाबेस में स्थानीय और प्रवासी श्रमिकों की सूचना होगी। इससे क्या मदद मिल सकती है? इससे यह मदद मिलेगी कि मजदूरों की पारिश्रमिक की प्रवृत्ति या ट्रेंड का पता चलेगा, साथ ही साथ कौशल के स्तरों का भी पता चलेगा और मजदूरों के कौशल स्तर के साथ उनकी शिक्षा आदि का भी पता चलेगा। और इन सबसे संबंधित जो संकेतक हैं, उन संकेतकों को प्राप्त करने में और उस पर लगातार निगरानी रखने में भी इस डिजिटल श्रमिक डेटाबेस से मदद मिलेगी। राष्ट्रीय डिजिटल श्रमिक डेटाबेस के द्वारा श्रमिकों की गतिशीलता, श्रमिकों की औसत कुशलता और क्षेत्रीय विकास को समझने में भी मदद मिलेगी। इसके आधार पर नीतियों और कल्याणकारी उपायों को भी भविष्य में बनाने में मदद मिलेगी और यह डेटाबेस अनौपचारिक क्षेत्र के औपचारिकरण को बढ़ावा देगा, साथ ही साथ मजदूरों से संबंधित मानव अधिकारों को बनाए रखने में भी यह मदद करेगा। इन सब के अलावा यह आवश्यक है कि इस डेटाबेस में श्रमिकों से संबंधित रियल टाइम डेटा हो, यह संभव हो सकता है, एक तो स्वयं श्रमिक खुद से संबंधित सूचना इस डेटाबेस में शामिल करे और दूसरा श्रमिक का यह कार्य संबंधित संस्थान करे। डेटा संबंधी इस अपडेट को अनिवार्य कर दिया जाए। अब हम बात करते हैं दूसरे उपाय की। तो हमें यह पता है कि वैसा क्षेत्र जो या तो कम औद्योगिकृत हो या पिछड़ा हो, वह कभी भी आर्थिक वृद्धि या आर्थिक क्रियाकलाप का केंद्र नहीं बन सकता। तो इसका अर्थ तो यह है कि अगर किसी क्षेत्र को इस स्थिति का सामना करना पड़ता है तो फिर इस स्थिति में आर्थिक वृद्धि का समान वितरण देश के स्तर पर संभव नहीं है। और अगर यह स्थिति रहती है तो फिर इस स्थिति में मजदूरों के प्रवास को आखिर कैसे रोका जाएगा? तो यह संभव हो सकता है अगर वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट पहल पर कार्य किया जाए। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत उन प्रत्येक जिलों को जहां खास औद्योगिक क्रियाकलाप या उत्पादन संभव है, तो इस क्रियाकलाप को लगातार बनाए रखने में सरकार द्वारा समर्थन दिया जाए। इससे प्रवास की संख्या में कमी आएगी। साथ ही टीयर थर्ड और टीयर फोर शहर में औद्योगिक संस्थानों की स्थापना हो तो इसके लिए औद्योगिक संस्थानों को प्रोत्साहन देने के लिए सरकार के द्वारा प्रोत्साहन पैकेज नीति की भी घोषणा की जाए। अब हम बात करते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा उपाय है कि कुशल श्रमिक बैंक की स्थापना की जाए और इस कुशल श्रमिक बैंक के द्वारा श्रमिक उद्योग संपर्क की स्थापना की जाए। इस बैंक में स्थानीय और क्षेत्रीय स्तर पर कुशल श्रमिक अपना पंजीकरण कराएंगे और इस बैंक तक औद्योगिक इकाइयों सहित कुशल प्रशिक्षण संस्थाएं अपना संपर्क स्थापित करेंगी। औद्योगिक इकाइयां कुशल श्रमिकों को जहां कार्य देंगे, वहीं ये औद्योगिक इकाइयां भविष्य के लिए अपनी श्रमिक आवश्यकताओं की सूचना भी देंगे। और अगर श्रमिकों की मांग उसकी पूर्ति की तुलना में ज्यादा है तो फिर ये कुशल प्रशिक्षण संस्थान नए श्रमिकों को प्रशिक्षण प्रदान करेंगे और यह कार्य संभव हो सकता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर। इसके अलावा इसी के अंतर्गत राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर तकनीकी प्लेटफॉर्म की स्थापना की जाए। यह तकनीकी प्लेटफॉर्म मदद कर सकता है किस रूप में? एक तो उद्योगों के क्षेत्र आधारित विशिष्ट श्रमिकों की मांग की पहचान करने में और दूसरा कि इसके अनुसार इन श्रमिकों को कुशलता संबंधी प्रशिक्षण देने में। अब हम बात करते हैं अगले उपाय की। अगला उपाय है श्रमिकों को वित्तीय सुरक्षा देने से संबंधित। सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना को प्रारंभ किया गया है जो श्रमिकों के वित्तीय सुरक्षा को सुनिश्चित करने की एक अच्छी पहल है। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना असंगठित क्षेत्र के उन श्रमिकों के लिए है जिनकी मासिक आय पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा नहीं है और इस योजना में शामिल होने के लिए उम्र 18 से 40 साल के बीच होनी चाहिए। अब यहां पर एक कार्य यह किया जा सकता है कि इस योजना को प्रत्येक राज्य के श्रम डेटा बैंक से जोड़ दिया जाए। हम उसी श्रम डेटा बैंक की बात कर रहे हैं जिसकी चर्चा अभी हमने पहले की है। इस श्रम डेटा बैंक से इस योजना को जोड़ने का लाभ यह मिलेगा कि श्रमिकों को व्यापक वित्तीय सुरक्षा मिलेगी और यह इस दिशा में भी कार्य करेगा, यह श्रमिकों में वित्तीय अनुशासन प्रदान करेगा, साथ ही श्रमिकों को वित्तीय साक्षरता भी देगा। इसका लाभ यह होगा कि श्रमिकों में बचत की प्रवृत्ति बढ़ेगी। एक कार्य और भी किया जा सकता है, वह यह कि इसी के अंतर्गत औद्योगिक क्षेत्र के निकट श्रमिकों के आवास का निर्माण भी किया जाना चाहिए और इसे आसान बनाने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना में इस व्यवस्था को शामिल कर देना चाहिए। अब हम बात करते हैं अगले उपाय की। कोविड 19 महामारी के दौरान नागरिकों के द्वारा अपनी आधारभूत सुविधा को प्राप्त करने में जो दिक्कतें आई हैं, सरकार ने उससे सीख ली है। हमें यह पता है कि one nation one ration card की प्रक्रिया महामारी से पहले ही प्रारंभ हो चुकी थी, परंतु उसी सीख का यह परिणाम है कि महामारी के पश्चात इस प्रक्रिया में तेजी आई है। वर्तमान में इस योजना के अंतर्गत 28 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश शामिल हैं। अब आवश्यकता इस बात की है कि सभी राज्यों को जल्द से जल्द इसके अंतर्गत शामिल कर देना चाहिए, ताकि राशन कार्ड पोर्टेबिलिटी के साथ पीडीएस से लाभान्वित होने वाले जो लाभार्थी हैं उनके आधार को पीडीएस के साथ जोड़ा जा सके, ताकि डिजिटलीकरण की प्रक्रिया पूर्ण हो सके। और इसका लाभ यह होगा कि प्रवासी मजदूरों को पर्याप्त खाद्य सुरक्षा मिलेगी और सक्षम खाद्य प्रबंधन के लिए पीडीएस को डिजिटल लेबर डेटाबेस से भी जोड़ा जा सकता है। इससे पीडीएस में पारदर्शिता बढ़ेगी। बात करते हैं अगले उपाय की, जो संबंधित है यूनिवर्सल नेशनल सोशल प्रोफाइल से। यूनिवर्सल नेशनल सोशल प्रोफाइल का भी निर्माण किया जा सकता है, क्योंकि इसका सुझाव हाल ही में ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने दिया है। इस प्रोफाइल का उद्देश्य है व्यक्तिगत सहित पारिवारिक स्तर पर लाभार्थियों को जो लाभ मिल रहा है उसकी सही जानकारी प्राप्त करना, और यह तब संभव हो पाएगा जबकि एक विस्तृत डेटाबेस होगा। यह डेटाबेस होगा लाभार्थियों के परिवारों की पहचान से संबंधित जियो टैग से, यह डेटाबेस संबंधित होगा लाभार्थियों की सही संख्या से संबंधित रियल टाइम डेटा से, और यह डेटाबेस संबंधित होगा लाभार्थियों के विभिन्न सामाजिक और आर्थिक आयामों से। हालांकि राजस्थान सरकार के द्वारा इसी तरह का समान प्रयास किया जा रहा है और इस प्रयास का नाम है भामाशाह योजना। इसका उद्देश्य है लाभार्थी को शामिल करने संबंधी त्रुटि को दूर करना।
परंतु केंद्र के स्तर पर इस तरह की योजना का अभाव है और अगर केंद्र सरकार इस योजना को लाती है तो यह अलग अलग पहचान कार्ड को साथ रखने की आवश्यकता को समाप्त कर देगा। चूंकि इसमें व्यापक स्तर पर डेटा का भंडारण होगा, इसलिए सरकार को डेटा सुरक्षा से संबंधित उपाय भी अपनाने होंगे। वैश्विक स्तर पर वर्तमान में राष्ट्रों की कई प्राथमिकताओं में से एक प्राथमिकता है सामाजिक आर्थिक समावेशन। भारत को भी सामाजिक आर्थिक समावेशन में सुधार को अपनाना चाहिए ताकि मौजूदा सामाजिक आर्थिक विषमता को कम किया जा सके। भारत विकसित अर्थव्यवस्था बने, इसके लिए यह आवश्यक है कि सामाजिक आर्थिक सुरक्षा का सुचक्र हो, स्वास्थ्य और शिक्षा तक पहुंच हो और सतत रोजगार के अवसरों का सृजन हो। और इस पहल में सरकार और निजी क्षेत्र दोनों एक साथ कार्य कर सकते हैं, या यूं कहें कि अगर इस पहल को इस पहल में सरकार और निजी क्षेत्र दोनों को एक साथ कार्य करने की आवश्यकता होगी। इस प्रकार इस वीडियो में हमने उन उपायों पर चर्चा की जिन उपायों को अपनाने के बाद प्रवासी श्रमिकों को भविष्य में उन समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा जिन समस्याओं का सामना उन्होंने कोविड महामारी के दौरान किया है। यह रहा इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न है कि कोविड महामारी से सीख लेते हुए भविष्य में प्रवासी श्रमिकों के सुरक्षा के क्या उपाय हो सकते हैं। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.